पिलिया है। मुझे इस बात की खुसी है कि हमारे 10 सास के मेडिकल कालेज के साथ ही हमारे यहाँ नीजी छेत्रक के मेडिकल कालेज भी प्रदेश में मेडिकल एजूकेशन को मजबूत करने और होनहाँ डाक्टरों की नई पिढ़ी तयार करने में अपनी अहम भूमिकानी भा रहे हैं। 36 गड़ में मेडिकल एजूकेशन जितना मजबूत होगा हमारे यहाँ स्वाथ सुधाओं का धाचा भी उत नहीं उन्नत होगा। यह खुसी की बात है कि हमारे यसस्षी प्रदानमंत्री श्री नरे नोदी जी के नित्तुत में एक दस्तक में 36 गड़ में मेडिक मेडिकल एजूकेशन का जितना विश्तार हुआ उतना पहले कभी नहीं हुआ। इसका सिधा आसर प्रदेश की स्वास्यवाओं में दिखेगा। जब हम मेडिकल एजूकेशन और स्वास्यवाओं की बात करते हैं तो मुझे अटल जी की आदाती है जिन्होंने छतीगड मे एम सारम कराया उसमें मेरा सुभा था कि मैं सानसत था और उसमें बहुत मरीज हमारे पास दिल्ली आते थे और मेरा एक होबी भी है मरीजों का इलाज कराना और मेरा जो वहाँ पर नोर्थ एवन्यू में जो आवास था हमेशा उसमें भरे रहते थे लोग और हमारे जब उस समय के रासभा सांज़त से सुर्गे दिलिप सिंग जुदेव जी कभी कभी वह आते थे हमा करना के रखे हो सब मरीजों का इधर उधर कपडा लत्ता सब विख्रा हुआ पड़ा मिलता था लेकिने एक मेरी होबी थी जिसमें आज भी मैं कायम हूं अभी मुक्यमंत्री हूं तब भी यहां पर एक कुर्पूरी सदन यहां पर बना के रखे हैं और वहां लगातार ऐसे परदेश के मरीजों को मलब वहां मारदर्सन भी मिल रहा है उनका उचार भी हम लोग कर रहे हैं और ज्यादा मैं नहीं कहते हुए आपके इस महाविद्धालक के प्रबंधन को पुना मैं बधाई देता हूं आपने इस मेंडिकल कालेज में बहुत अच्छी विद्यार्थ के लिए सुविद्धा दी है इससे निश्चित रूप से हमारे जो इस प्रदेश के भावी चिकिस्सक हैं और निश्चिन्त होकर अपनी पढ़ाई पूरा कर सकेंगे और अंत में फिर मैं को जरात्परा सरकार बाबा को नमन करना चाहूंगा और उनसे यह आसिरवाद भी क कि उनका आशिरवाद हमारे च्छतिजगड को हमेशा मिलता रहे च्छतिजगड में खुसाली हो और आज का गवरोसाली च्छन उफलत कराने के लिए मैं फिर से एक बार ट्रस्ट का भार व्यत करते हुए और ये मेंडिकल कॉलेज उत्रोतर विकास करे इनी सुब कामनाओं के साथ मैं अपनी बात समाप करता हूँ जैहिंद जैच्छतिजगड बहुत बहुत धन्यवाद मारी मुख्य मंत्री महदय आपके एक चीज मैं भूल रहा था पुझे बाबाजी का अग्रह है कि यहाँ पर जो कोलेज के अगल वगल में जमीन है तो रिक्वार्मेंट होगा तो निश्चित रुप से सरकार उनको जमीन उपलप्त कराईगी